Hi everyone, this is VersatileAnamika, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप लोग के साथ यूनिसेक्स प्रोफेशनल पार्लर में कैसे hair spa होता है step by step पूरा बता रही हूँ, जिसे देखकर आप घर पे खुद से कर सकते हो, आइडिया मिल जाएगा आपको, एंड करवाना चाह रहे हो तो वो भी आप देख सकते हो। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे मेरे हेयर जो थे वो बहुत ज़्यादा उलझे हुए थे, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा उस टाइम पे जिस टाइम करवाई हूँ काम में बिजी थी थोड़ा सा, तो उस वजह से मैं हेयर कॉम नहीं की थी, दो दिन से नहीं की थी, तो वो सुलझाए पहले देखे हो जैसे ही आप। उसके बाद सेकंड स्टेप इसका था कि यहाँ पे हेयर वॉश किए शैम्पू से। तो अगर बहुत ज़्यादा गंदा है तो दो बार आपको शैम्पू लगाना है, अगर कम गंदा है तो एक बार लगा सकते हो। तो मेरा हेयर जो था वो बहुत ज़्यादा गंदा था, तो इन्होंने यहाँ पे दो बार शैम्पू लगाया अच्छे से एंड इसे वॉश किया। काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छा रहता है। आपको मंथ में एक दिन या टू मंथ पे कम से कम, मंथ में कम से कम एक बार ले लिया, ले लेना चाहिए। अगर नहीं ले पा रहे हो मंथ में तो वन टू मंथ पे कम से कम तो लिया ही करो, इससे ज़्यादा टाइम ना वो किया करो, क्योंकि इससे प्रोटीन मिलता है, थोड़ा सा हेयर मतलब रिलैक्स मिलता है, माइंड को भी बहुत अच्छा होता है, क्लीन हो जाता है पूरा स्कैल्प जो होता है वो। तो यहाँ पे हेयर वॉश कर लिए, इसके बाद टाल से यहाँ पे हेयर को <laughs> लपेट के थोड़े देर के लिए ही मतलब छोड़ देते हैं। और इसके बाद फिर देखो आगे का प्रोसेस, मैं पूरी प्रोसेस बता रही हूँ। तो वीडियो अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हो, पसंद आई हो तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए। यहाँ पे देख पा रहे हो आप जो ये क्रीम होता है पूरा वो बना रहे हैं hair spa क्रीम मिक्स करके इस तरह से। और मेरे बाल में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ थे तो थोड़ा सा उसका भी ट्रीटमेंट किए ये लोग, तो वो भी डाले। इस तरह से पूरा सेक्शन अलग-अलग आपको बांटना होता है। हेयर का जो होता है, गीले ही हेयर रहते हैं तभी, एंड उसमें आपको ये क्रीम जो होता है वो अच्छी तरह से जड़ से लेके पूरे में लगाना होता है। ये प्रोटीन देता है हमें। तो आप चाहो तो चार मंथ के लिए आप केराटिन भी करवा सकते हो। मैं कहूँगी hair spa ही करवाओ हर महीने अपना। तो मैं करवाती रहती हूँ, तो मैं सोची कि इस बार आप लोग के साथ शेयर करती हूँ कि कैसे आप देख के, ये वीडियो देख के आप आपके घर में कोई भी है उनसे करवा सकते हो या खुद कर सकते हो। तो इस तरह से देख पा रहे हो आप, सेक्शन बांट बांट के यहाँ पे पूरा क्रीम ब्रश की टिप से मदद से लगा रहे हैं। अगर आप इसका किट भी लेना चाहते हो तो जैसे नायका या किसी ऐप से या ऐसे ही लॉरियल का कहीं पे मॉल है या कुछ है, वहाँ से जाके शॉप से आप ला सकते हो किट, एंड इस तरह से hair spa ले सकते हो आप खुद से किसी के मदद से। तो यहाँ पे लगा लिए एंड देख पा रहे हो आगे का भी वीडियो दिखा रही हूँ मैं। मेरे चेहरे पे बहुत ज़्यादा थकावट लग रही थी क्योंकि थोड़ा ठंड था तभी मैं गई थी hair spa करवाने, और उस टाइम बहुत ज़्यादा बिजी थी, मतलब दो दिन से मैं ठीक से सोई भी नहीं थी, इतना काम था मेरे पास।
तो अब और मुझे जाना था उसी दिन कहीं। <laughs> तो इस वजह से तब का ये वीडियो पड़ा हुआ था, लेकिन एडिट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इस वजह से मैं नहीं डाल पा रही थी। तो देखो ब्रश की टिप से इस तरह से, एंड जब भी Hair spa करवाते हो तो प्लीज़ आप लोकल parlour में मत जाया करो, क्योंकि वो लोग किस ब्रांड का प्रोडक्ट क्या लगाते हैं उस पर डिपेंड करता है। अगर बहुत ज़्यादा लो क्वालिटी का प्रोडक्ट लग गया आपके बाल पे तो वो पूरा बाल ही ख़राब कर देगा, तो उससे अच्छा ना ही करवाओ। अच्छे professional parlour में जाके एंड इसके बाद आप Hair spa कर लो। तो यहाँ पे unisex parlour जो होता है, प्रॉपर जो होता है, लिखा तो बहुत सारे पे रहता है, लेकिन प्रॉपर जो होता है प्रोफेशनल, उस पर जाओ या मॉल वॉल के अंदर जाके आप करवाओ। तो हम जिधर रहते हैं वहाँ पे है एक बहुत ज़्यादा फेमस मतलब है यहाँ का, और बहुत दिन से बहुत पुराना है, मैं काफ़ी दिनों से करवाती हूँ। यहाँ पे देखो पूरे में लगा लिया है, लेंथ पे भी एंड रूट्स पे भी लगाया गया है। इसके बाद यहाँ पे स्टीम दे रहे हैं क्योंकि मेरा स्कैल्प जो है बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया है, इसी वजह से बहुत ज़्यादा डैंड्रफ हो रहा है मुझे। तो मैं हेयर का केयर जो है वो नहीं कर पा रही हूँ, आप लोग के साथ वीडियो भी नहीं शेयर कर पा रही हूँ, इसलिए नहीं क्योंकि हेयर रिबॉन्डिंग नहीं करवाना चाहिए। मैं आप लोग को बता रही हूँ, मैं करवाई थी, उसका बहुत बुरा इफेक्ट होता है, बहुत बुरा। तो यहाँ पे स्टीम कम से कम फाइव मिनट लेना होता है। इसके बाद मेन रोल यहाँ पे मसाज का। मसाज ये लोग इतने अच्छे से, मैं थोड़ा सा ही वीडियो बनाई यहाँ पे डाली हूँ, इतने अच्छे से मसाज देते हैं, पूरा माइंड रिलैक्स हो जाएगा, ऐसा लगेगा सो जाए, बहुत अच्छा लगता है। फेशियल का या Hair spa का मसाज ही मेन होता है और मसाज का ट्रिक होता है। देख पा रहे हो इस तरह से पूरा रिलैक्स करेगा नेक के पास। आप चाहो तो शोल्डर वोल्डर भी करवा सकते हो, हैंड वैंड भी, लेकिन मैं मना कर दी थी, मैं बस हेड का ही करवाई थी क्योंकि मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ। और Hair spa जो है, जो professional parlour होता है उसमें मेंस ही करते हैं, तो जो जिस तरह से कंफर्टेबल है उस तरह से अपना करवा सकते हैं। और यहाँ पे मेरा बेटू बैठा हुआ है, कभी ये भी वीडियो बना रहा था <laughs> ये हेल्प कर देता है, अब थोड़ा सा बड़ा हो गया है ना, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा डैंड्रफ हो गए थे एंड हेयर मेरा इतना डैमेज हो गया, कभी भी मतलब रिबॉन्डिंग नहीं करवाना चाहिए। देखो ये नेक के पास भी इस तरह से मसाज देने से माइंड रिलैक्स होता है, स्कैल्प पूरा एकदम बहुत अच्छा फील होगा आपको। तो थोड़ा सा खुद को पैम्पर करना चाहिए, थोड़े थोड़े दिन पे खुद के लिए टाइम निकाल के खुद के लिए थोड़ा सा पैसा खुद पे खर्च करना चाहिए, क्योंकि यही वर्थ है, ठीक है। <laughs> नहीं तो सब वेस्ट ही है। सेविंग करो लेकिन थोड़ा सा खुद के लिए भी निकालो, मेरा मानना यही है और मैं ये चीज़ करती हूँ। सेल्फ लव जो है ना <laughs> वो मेरा धीरे धीरे बढ़ रहा है बहुत ज़्यादा। पहले मैं भी इतना ज़्यादा करती थी, इतना ज़्यादा नहीं, लेकिन अब मैं सोचती हूँ उस चीज़ से मुझे सुकून मिलता है तो मैं करती हूँ। फिर इसके बाद हेयर वॉश करते हैं, नॉर्मल शैम्पू नहीं लगाते उस टाइम पे, नॉर्मल हेयर वॉश करते हैं। इसके बाद मेरा haircut भी मुझे करवाना था क्योंकि चार पाँच महीने हो गए थे, मैं नैनीताल गई थी तभी haircut करवाई थी, तो चार पाँच महीने छः महीने हो गए थे। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा haircut भी करवाई, वन लेंथ जो होता है उतना कटवाई मैं।
क्योंकि मेरे हेयर मतलब ग्रोथ काफ़ी बढ़ जाता है, लेंथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है, लेकिन वो ये बाल इतना टूटा रिबॉन्डिंग की वजह से कि बहुत ज़्यादा हल्के हो गए हैं बाल। अब धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, लेकिन रिबॉन्डिंग नहीं करवाना चाहिए। रिबॉन्डिंग का मतलब एक डॉक्टर ने मुझे बताया, जब मैं डॉक्टर को दिखाने गई कि बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहे हैं, तो उन्होंने बोला कि यूट्रस में भी कुछ वीमेन का कोई बीमारी हो सकता है रिबॉन्डिंग की वजह से, उसमें जो केमिकल यूज होता है, इस वजह से नहीं करा। मैं तो प्रोफेशनल जो होता है इधर का जो सबसे बेस्ट था दिल्ली का, नोएडा का, सेक्टर अठारह का, वहाँ पे करवाई। अब इससे बेहतर कहाँ पे होता है मुझे नहीं पता था, लेकिन फिर भी वहाँ का भी सूट नहीं किया। ये भी होता है सूट करने के ऊपर भी होता है, केमिकल बेस्ड चीज़ होता है वो सब। तो ऐसे ही नॉर्मल रखो अपने हेयर को, ज़रूरी नहीं है केयर करोगे, थोड़ा सा स्ट्रेट कर लोगे, अपने आप हेयर स्ट्रेट रहेगा आपका। स्ट्रेटनर से कभी-कभी, हमेशा क्या ज़रूरत है उतना करने की, वैसे अपनी अपनी इच्छा होती है। तो haircut करवा ली हूँ मैं, एंड देख पा रहे हो कितना कटवाई हूँ। <laughs> फिर से बढ़ जाते हैं मेरे हेयर, बढ़ जाते हैं जल्दी से। एंड काफ़ी ज़्यादा मतलब घना भी था मेरा हेयर, लेकिन रिबॉन्डिंग की वजह से ऐसे हो गया। कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा सब धीरे धीरे टाइम के साथ, जैसे जैसे उसका असर ख़त्म होगा ना वैसे वैसे ठीक हो जाएगा। और इसके बाद जो भैया ये कर रहे थे hair spa, वो भी काफ़ी अच्छे थे, काफ़ी अच्छे से कर रहे थे। मतलब कहीं कहीं का स्टाफ जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, उसका काम होता है उसमें हंड्रेड परसेंट देता है, और ये लोग तो हंड्रेड एंड वन परसेंट देते हैं, एक सौ एक परसेंट पूरा। तो haircut के बाद उसके बाद हेयर ड्रायर यहाँ पे लगा रहे थे, और हेयर ड्रायर भी बोला कि ज़्यादा यूज नहीं करना चाहिए हमें, मंथ में एक या दो दिन करना चाहिए, उससे भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। तो मैं तो वैसे करती नहीं, मैं एयर ड्राई ही करती हूँ, क्योंकि बाल धो के उतना मतलब बिजी लाइफ है नहीं, ऑफिस जाती नहीं हूँ मैं। जो ऑफिस जाते हैं उन्हें रहता है ना मॉर्निंग में जल्दी से हेयर मतलब ड्रायर ही लगा ले, सूख जाए तब जाए, या कहीं जाना हो तो। मैं घर पे रहती हूँ तो किसी टाइम अपना हेयर वॉश कर लेती हूँ जब नहाती हूँ, और धीरे धीरे सूख जाता है। अभी तो अब गर्मी का मौसम आ गया, विंटर में थोड़ा ज़्यादा हेयर ड्रायर की ज़रूरत होती है। एंड इस तरह से ब्लो ड्रायर जो करते हैं तो उससे हेयर स्ट्रेट भी हो जाता है। वैसे मेरा स्ट्रेट ही है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, अभी आप देखना। और अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए। एंड इस सब saloon का आपको अगर कुछ और देखना है, फेशियल देखना है, क्या देखना है, तो वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर कर दूंगी, कमेंट करके मुझे बताना, तो मैं वैसा वीडियो बना लूँगी, मैं खुद का, खुद के फेस पे, खुद के हेयर पे करवा के आप लोग के साथ शेयर कर दूँगी। तो इस तरह से हो गया। इसका कॉस्ट जो था वो भी बता दे रही हूँ, सिक्सटीन हंड्रेड है।
और थोड़ा सा फ्रंट से भी haircut करवाना चाहिए, थोड़ा सा निकालना चाहिए, नहीं तो पूरा फ्लैट ऊपर की तरफ या साइड से अच्छा नहीं लगता रहता है। तो मैं थोड़ा सा कटिंग करवाई, लेकिन बहुत ही थोड़े से यहाँ पे मैं बोल रही हूँ कि कटिंग करना, तो यहाँ पे कटवाई। और इसके बाद ये रही फाइनल रिजल्ट। काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, देखो आप खुद ही। मुझे बहुत ज़्यादा रिलैक्स मिलता है, मैं चाहती हूँ मंथ में एक दिन करवा ही लेती हूँ मैं। तो गाइज ये रही फाइनल लुक। I hope आप लोग को पसंद आई हो। पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिएगा और किसी तरह का वीडियो देखना है वो भी कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।